हेलो दोस्तों, मैं फैयाज और आप देख रहे हैं Sabkuch sikho. आज के इस वीडियो में हम ट्रेन के ब्रेकिंग सिस्टम के बारे में थोड़ा बात करेंगे। सिंपल सादा भाषा में समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर ये ट्विन पाइप ब्रेकिंग सिस्टम और सिंगल पाइप ब्रेकिंग सिस्टम होता क्या है, ट्विन पाइप का क्या फायदा है, सिंगल पाइप का क्या नुकसान है, सिंगल पाइप से सारे गाड़ियों को ट्विन पाइप क्यों किया जा रहा है। तो बहुत ही आसान भाषा में समझने की हम कोशिश करेंगे। देखिए, जितने भी पैसेंजर ट्रेनें अभी हिंदुस्तान के अंदर चलती हैं वो सारी ट्विन पाइप सिस्टम पे चलती हैं। इस चीज़ का आप ध्यान रखिए, कोई भी ट्रेन सिंगल पाइप में नहीं चलती है। जितनी भी पैसेंजर ट्रेनें हैं वो सारी ट्विन पाइप सिस्टम में चलती हैं। लेकिन जो गुड्स गाड़ियां हैं, जो माल गाड़ियां हैं, उनमें आज भी बहुत से मालगाड़ी सिंगल पाइप में चलते हैं। हालांकि ऐसे बहुत से मालगाड़ी हैं जो कि ट्विन पाइप में भी चलते हैं। देखिए, ट्विन पाइप में होता क्या है और सिंगल पाइप में क्या होता है, बहुत ध्यान से समझिएगा। ब्रेक, सबसे पहले तो ये समझ लेते हैं कि ब्रेक लगता कैसे है। देखिए, एक जो ब्रेक पाइप होता है, सिंगल पाइप की हम पहले बात करते हैं। सिंगल पाइप में एक ब्रेक पाइप होता है जिसको हम ट्रेन पाइप भी कहते हैं, कई बार कई जगह ट्रेन पाइप भी कहा जाता है, ब्रेक पाइप बीपी ब्रेक पाइप भी कहा जाता है। तो होता क्या है, उसके अंदर इंजन से प्रेशर आता है, एयर प्रेशर आता है और उसके वजह से डीबी चार्ज होता है और सीआर चार्ज होता है और जो एआर होता है, एक्सिलरी रिजर्वायर, वो सारी चीजें उससे चार्ज होती हैं। यानी जब प्रेशर 5 केजी पूरा हो जाता है डीबी के अंदर, सीआर के अंदर, एआर के अंदर, जब ये सारा प्रेशर 5 केजी हो जाता है तो ब्रेक रिलीज पोजीशन में आ जाता है और गाड़ी चलने लगती है। अब जब ब्रेक लगाना होता है तो ड्राइवर क्या करता है, उसी ट्रेन पाइप में लीकेज पैदा करता है इंजन के अंदर। यानी कि जो ट्रेन पाइप है, जिसे कि हम बीपी यानी ब्रेक पाइप भी कहते हैं, जो कि ग्रीन कलर का होता है, उसमें ड्राइवर लीकेज पैदा करता है। जैसे ही ड्राइवर लीकेज पैदा करता है, उस लीकेज को डीबी सेंस करता है और फिर डीबी क्या करता है, जो एआर में प्रेशर भरा हुआ है उस प्रेशर को निकाल के ब्रेक सिलेंडर में भेज देता है, जिसकी वजह से ब्रेक लग जाता है। अब यहां पे क्या हुआ, एआर का प्रेशर निकला, ब्रेक सिलेंडर में चला गया, यानी कि एआर का प्रेशर कम हो गया। ड्राइवर ने बीपी में लीकेज किया था, यानी कि डीबी के अंदर भी प्रेशर कम हो गया और ब्रेक पाइप के अंदर भी प्रेशर कम हो गया। सब जगह 5 केजी से प्रेशर कम हो गया। अब ब्रेक रिलीज करने के लिए क्या करना होगा, वापस इन सारे जगहों को 5 केजी प्रेशर से भरना पड़ेगा, यानी चार्ज करना पड़ेगा। यानी कि डीबी के अंदर भी 5 केजी प्रेशर चाहिए और एआर के अंदर भी 5 केजी प्रेशर चाहिए। जब तक डीबी और एआर के अंदर 5 केजी प्रेशर नहीं आएगा तब तक ब्रेक रिलीज नहीं होगा और ट्रेन आगे नहीं बढ़ेगी। तो सोचिए, अगर ये 52 बोगी एक मालगाड़ी के अंदर होते हैं, उनके अंदर इतने सारे एआर टैंक होते हैं, तो अगर पूरा ट्रेन के अंदर ब्रेक लगता है, सबके एआर थोड़े थोड़े खाली होते हैं, तो इंजन उसको वापस जब भरेगा हवा, इंजन के कंप्रेसर से वापस उनको चार्ज किया जाएगा। जितने वैगन है सब में लगे हुए जितने एआर है उन सारे टैंक को जब चार्ज किया जाएगा तो उसमें बहुत समय लगेगा।
जब तक वो सारे चार्ज नहीं होंगे तब तक ब्रेक रिलीज नहीं होगा और गाड़ी आगे नहीं बढ़ेगी। तो ये हो गया सिंगल पाइप। ट्विन पाइप में क्या होता है, सेम सारी चीजें सेम होती है, लेकिन उसमें एक एफपी पाइप होता है जिसको कहा जाता है फीड पाइप और जिसका कलर कोड है व्हाइट, यानी सफेद कलर का एक फीड पाइप होता है। और उसका काम क्या है, उसका काम है ब्रेक रिलीज करने के लिए जब इंजन से हवा भरना होता है तो फीड पाइप अलग से अपने एआर को, जितने भी वैगन या कोच उसके अंदर एआर लगे हुए हैं उन सबको भरता है। यानी कि कोच के अंदर लगा हुआ एआर टैंक बीपी से तो भरता ही है, वो एफपी यानी फीड पाइप से भी भरता है। तो इससे क्या होता है, वो दुगना जल्दी टाइम में भर जाता है। यानी कि सिंगल पाइप में अगर एक एआर टैंक को भरने में एक मिनट लगता है, एक डीबी को फुल चार्ज करने में एक मिनट लगता है, तो वो चीजें ट्विन पाइप के अंदर आधे मिनट में हो जाएंगी, क्योंकि ट्विन पाइप में दो तरफ से एयर आता है, एक तो एफपी आता है जो कि 6 केजी का प्रेशर देता है और दूसरा बीपी ब्रेक पाइप होता है जो कि 5 केजी प्रेशर देता है। तो दोनों तरफ से प्रेशर आते हैं और एआर टैंक जल्दी भर जाता है, जिसकी वजह से जल्दी ब्रेक रिलीज हो जाती है। जबकि सिंगल पाइप में एआर को भरने के लिए सिर्फ बीपी है जिसके अंदर 5 केजी का प्रेशर आता है और उस एक ही पाइप के एक ही 5 केजी के प्रेशर से एआर टैंक भरता है, तो उसमें टाइम ज्यादा लगता है। तो कहने का सिंपल सा मतलब यह है कि ट्विन पाइप में ब्रेक जल्दी रिलीज होता है और गाड़ी फिर जल्दी आगे बढ़ जाती है। तो टाइम को बचाने के लिए ट्विन पाइप सिस्टम किया गया है। यानी कि ट्विन पाइप से ऐसा नहीं है कि ब्रेकिंग सिस्टम बहुत फुल प्रूफ हो गया या फिर बहुत पावरफुल हो गया या फिर उसमें कुछ और हो गया, ऐसा कुछ भी नहीं है। ट्विन पाइप लगाने का मेन मकसद यही है कि ब्रेकिंग सिस्टम जो है, जो ब्रेक है वो जल्दी रिलीज हो जाए, यानी कि रिलीज होने में ज़्यादा टाइम ना लगे, जल्दी रिलीज हो जाए, इसके लिए ट्विन पाइप बनाया गया है। इसके अलावा इसका एक और फायदा है, ट्विन पाइप का एक और फायदा है। अगर मान लीजिए बीच में कोई कोच है या कोई वैगन है, अगर बावन वैगन का एक रेक है, ट्रेन है, अगर उसके किसी बीच का कोई डब्बा है उसका बीपी पाइप फट जाता है तो क्या करेंगे, अगर ट्विन पाइप है तो आपके पास एक समाधान है, आप उस कोच को बाईपास कर सकते हैं। बाईपास कपलर की मदद से आप उस कोच को बाईपास कर सकते हैं, यानी कि पूरे ट्रेन को आप सिंगल पाइप कर लेंगे और लेके आ जाएंगे। आपका ट्रेन जहां आप जाना चाहते हैं या फिर जो नजदीकी C&W जो पॉइंट है, रिपेयरिंग पॉइंट, वहां तक गाड़ी पहुंच जाएगी, कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन अगर गाड़ी सिंगल पाइप है और उसमें किसी कोच का बीपी फट जाता है तो फिर वहां से वो जितने भी बॉगी है पीछे के, उनका ब्रेकिंग सिस्टम काम करना बंद कर देगा। इसके लिए फिर ये है कि आपको एक फ्लेक्सिबल पाइप रखना होगा अपने ट्रेन में, जैसे कि एलएचबी के अंदर रखा जाता है। एलएचबी के अंदर एक फ्लेक्सिबल पाइप रखा जाता है। देखिए एलएचबी का अगर बीपी पाइप फटता है तो उसको बाईपास नहीं किया जाता है, बल्कि वहां पे एक फ्लेक्सिबल पाइप रखा रहता है और उसको इस एंड से इस एंड तक दौड़ा दिया जाता है और उस कोच को बाईपास कर दिया जाता है, यानी उस कोच में एफपी और बीपी दोनों अगले कोच तक पहुंच जाते हैं। जबकि आईसीएफ में ऐसा नहीं किया जाता है, आईसीएफ में सीधा कोच को बाईपास कर देते हैं, यानी कि पूरी गाड़ी को सिंगल पाइप बना देते हैं और उसके बाद गाड़ी को आगे तक लेके जाते हैं। तो ट्विन पाइप और सिंगल ब्रेकिंग पाइप में ज़्यादा यही फर्क है, ज़्यादा जो मैंने अभी आपको वीडियो में बताने की कोशिश की यही फर्क है। अगर हो सकता है कि इस वीडियो में मैं थोड़ा कम बताया हूँ या हो सकता है मुझे बताने में थोड़ी कुछ गलतियाँ हो गई हो, अगर ऐसा है तो मैं चाहूँगा कि आप लोग कमेंट में ज़रूर बताएं, अगले वीडियो में सुधार करूँगा और उस चीज़ को बताने की कोशिश करूँगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।